दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे, मनोज तिवारी समेत नौ के खिलाफ दर्ज हुई एफआईआर। झारखंड के देवघर एयरपोर्ट की सुरक्षा में चूक के मामले में गोड्डा से बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे, मनोज तिवारी समेत नौ लोगों के खिलाफ कुंडा पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज हुई है। बीते 31 अगस्त को गोड्डा से लोकसभा सांसद और बीजेपी नेताओं के खिलाफ देवघर एयरपोर्ट के एटीसी में जबरन प्रवेश करने और अपने प्रभाव का इस्तेमाल कर जबरन एटीसी क्लियरेंस लेने का आरोप लगा है। झारखंड में tata steel में निकली बम्पर भर्ती। झारखंड के अनुसूचित जनजाति युवक युवतियों के लिए tata steel में नौकरी करने का सुनहरा मौका है। वे tata steel में ट्रेंड अप्रेंटिस में शामिल हो सकते हैं। शुक्रवार को कंपनी प्रबंधन ने इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी है। प्रबंधन द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार मैट्रिक या समकक्ष वैसे एसटी छात्र छात्राएं इसके लिए आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने 60% अंक से पास हुए हों। 5 सितंबर को विधानसभा सत्र के दौरान कई बड़े फैसले ले सकती है झारखंड सरकार। झारखंड विधानसभा का विशेष सत्र 5 सितंबर को आयोजित किया जाएगा। संभावना जताई जा रही है कि सत्र के दौरान राज्य सरकार कोई बड़ा फैसला ले सकती है। खबरों को माने तो राज्य सरकार जातीय जनगणना, स्थानीय नीति का कट ऑफ डेट 1932 करने और ओबीसी के आरक्षण को बढ़ाने पर बड़ा फैसला ले सकती है। दोस्तों, बड़ी खबर है, जियोलॉजी के छात्रों को छह महीने की ट्रेनिंग कराएगी झारखंड सरकार। झारखंड सरकार विश्वविद्यालयों से जियोलॉजी विषय में पिछले शैक्षणिक सत्र में पीजी उत्तीर्ण विद्यार्थियों को ट्रेनिंग दिलाएगी। इन विद्यार्थियों से भूतात्विक कार्य से जी हाँ कार्य में भी सहयोग लिया जाएगा। संभावना है कि छह महीने की ट्रेनिंग के लिए प्रत्येक विद्यार्थी को प्रति माह लगभग आठ हजार रुपये स्टाइपेंड दिए जाएंगे। इच्छुक विद्यार्थी पाँच सितंबर तक अपना आवेदन फोटो सहित भूतत्व खान विभाग, भूतत्व निदेशालय अभियंत्रण छात्रावास, द्वितीय तल धुरवा रांची के पते पर बंद लिफाफा में जमा कर सकते हैं। झारखंड समेत देश के इन हिस्सों में अगले पाँच दिनों तक होगी बारिश। आईएमडी के अनुसार अगले पाँच दिनों के दौरान दक्षिण प्रायद्वीपीय और पूर्वोत्तर भारत में भारी बारिश की संभावना है। अगले तीन दिनों के दौरान बिहार, झारखंड, उप हिमालयी पश्चिम बंगाल और सिक्किम में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। आने वाले कुछ दिनों में असम, मेघालय और त्रिपुरा समेत पूर्वोत्तर राज्यों में भी भारी बारिश की संभावना जताई गई है। आईएमडी के अनुसार देश के पूर्वी हिस्से में 6 सितंबर तक भारी बारिश होने की संभावना है। दक्षिण भारतीय राज्यों में भी गरज और बिजली गिरने की संभावना है।
दोस्तों, बड़ी खबर है, केंद्र सरकार के सभी विभागों में मिलेगा रिस्क अलाउंस। केंद्र सरकार के सभी विभागों में कर्मचारियों को रिस्क अलाउंस यानी जोखिम भत्ता दिया जाएगा। हालांकि इसके लिए कर्मियों को एक शर्त पूरी करनी होगी। डीओपीटी द्वारा 2 सितंबर को जारी पत्र में कहा गया है कि अगर किसी विभाग में तय जोखिम नियमावली या उससे बाहर कोई जोखिम है तो उस स्थिति में कर्मियों को रिस्क अलाउंस दिया जाएगा। रिस्क अलाउंस वेतन का हिस्सा नहीं होगा। अगर किसी विभाग में जोखिम की कोई नई श्रेणी दिखती है तो उसके लिए डीओपीटी व वित्त विभाग से चर्चा की जाएगी। इस बारे में स्टाफ साइड की विभागीय परिषद जेसीएम से भी सलाह ली जाएगी। बड़ी खबर है, मिडिल क्लास के लोगों को भी मिलेगा पाँच लाख तक के मुफ्त इलाज की सुविधा। मीडिया की खबरों को माने तो केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के विस्तार पर विचार कर रही है। नए लाभार्थियों के लिए इसे मामूली प्रीमियम पर पेश करने की योजना बना रही है। बता दें कि पीएम मोदी ने 2018 में इस योजना को लॉन्च किया था। इसके तहत दस दशमलव सात चार करोड़ परिवारों को पाँच लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा मिल रही है। बता दें कि यह योजना वर्तमान में गरीब और कमजोर वर्ग के लोगों को कवर करती है। वर्तमान में देश भर में लगभग अट्ठाईस हजार हॉस्पिटल हैं इस योजना का हिस्सा हैं। बताया गया है कि अपनी विस्तार योजनाओं के तहत सरकार ने पहले ही और अधिक निजी और सार्वजनिक हॉस्पिटलों को पैनल में शामिल करना शुरू कर दिया है ताकि कैशलेस इलाज उपलब्ध कराया जा सके। झारखंड में सुखाड़ से निपटने के लिए किसानों और मजदूरों को राहत देगी राज्य सरकार। बड़ी खबर है, झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने शुक्रवार को अधिकारियों को उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में आदेश दिया है कि सूखे से किसान, पशुपालक और मजदूरों के साथ साथ ग्रामीणों को राहत देने के लिए विस्तृत योजना तैयार करें। सुखाड़ से निपटने के लिए सभी संबंधित विभाग विस्तृत कार्य योजना बनाएं। कृषि, पशुपालन, सिंचाई, ग्रामीण विकास, मनरेगा और पेयजल समेत अन्य क्षेत्र में योजनाओं को बनाकर किसानों और मजदूरों को उनका जी हां उसका लाभ देना सुनिश्चित सुनिश्चित करें। बैठक राज्य में सूखे के आकलन को लेकर आयोजित की गई थी। मौके पर मुख्यमंत्री hemant soren ने अधिकारियों से राज्य के विभिन्न जिलों और प्रखंडों में हुई अल्प वर्षा और फसलों की रोपाई की जानकारी ली। झारखंड के प्लस टू स्कूलों में जनजातीय भाषाओं के शिक्षकों के पद किए जाएंगे सृजित। झारखंड के स्कूलों में जनजातीय भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा जी हां शिक्षा विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है।
झारखंड के प्लस टू विद्यालयों में जनजातीय भाषाओं के लिए शिक्षकों के पद सृजित किए जाएंगे। झारखंड के 510 प्लस टू विद्यालयों में आवश्यकता के अनुसार जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषाओं के अलावा कुछ अन्य विषयों के शिक्षकों के पद भी सृजित होंगे। खबरों को माने तो इसे लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक की अध्यक्षता में छह सदस्यीय कमेटी गठित की गई है। कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर केवल शिक्षकों के नए पद सृजित किए जाएंगे और इसके साथ ही अनावश्यक पद भी खत्म किए जाएंगे। इस कमेटी की बैठक सात सितंबर को होगी। बड़ी खबर है, यूजीसी की गाइडलाइन में छात्रों को मिली राहत, मल्टीपल मोड में होगी पढ़ाई। यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन यानी यूजीसी द्वारा शुक्रवार को जारी किए गए नए गाइडलाइन के अनुसार अब देश के सभी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में सभी कोर्स की पढ़ाई की जा सकेगी। नई गाइडलाइन के अनुसार एक ही क्षेत्र में पढ़ाई करवाने वाले इंस्टीट्यूट मिलकर स्टूडेंट्स को डिग्री दे सकेंगे। उदाहरण के लिए मैनेजमेंट, एजुकेशन, लॉ, इंजीनियरिंग के संस्थान एक साथ आकर स्टूडेंट को डिग्री दे पाएंगे। स्टूडेंट्स के पास मल्टीपल एंट्री एग्जिट का ऑप्शन भी होगा। इसके तहत एक कोर्स में कई बार एनरोल होने का मौका मिलेगा। वहीं कोर्स को छोड़ने और फिर उसी कोर्स को फिर से पढ़ने की सहूलियत भी नई गाइडलाइन में स्टूडेंट्स को दी गई है। छात्रों को मल्टीपल मोड में पढ़ाई करने की सुविधा भी होगी। इसका मतलब यह है कि छात्र क्लासरूम में टीचर के साथ पढ़ाई करने के अलावा डिस्टेंस लर्निंग और ऑनलाइन मोड में अन्य कोर्स भी कर सकेंगे। ये सभी काम एक ही साथ किए जा सकेंगे। नई गाइडलाइन के तहत छात्रों के पास डुअल कोर्स का भी ऑप्शन है। हालांकि वे सिर्फ दो मान्य कोर्स को ही एक साथ पढ़ सकते हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मिले छह हजार एक सौ अड़सठ नए मामले। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण, जी हां कोरोना वायरस संक्रमण के छह हजार एक सौ अड़सठ नए मामले सामने आए हैं। इसके बाद देश में संक्रमितों की कुल संख्या बढ़कर चार करोड़ चौवालीस लाख बयालीस हजार पाँच सौ सात हो गई हैं, जबकि उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर उनसठ हजार दो सौ दस रह गई हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से गुरुवार सुबह आठ बजे जारी आंकड़ों के अनुसार देश में संक्रमण से 21 लोगों की मौत हुई है, जिससे कुल मृतकों का आंकड़ा बढ़कर पाँच लाख सत्ताईस हजार नौ सौ बत्तीस पर पहुंच गई है। आंकड़ों को माने तो देश में कोरोना वायरस संक्रमण के उपचाराधीन मरीजों की संख्या घटकर उनसठ हजार दो सौ दस रह गई है, जो कुल मामलों का शून्य दशमलव एक तीन प्रतिशत है। पिछले 24 घंटे में उपचाराधीन मरीजों की संख्या में तीन हजार पाँच सौ अड़तीस की कमी रिकॉर्ड की गई है। मरीजों के रिकवर होने की राष्ट्रीय दर बढ़कर अंठानवे दशमलव छः आठ प्रतिशत हो गई है। आंकड़ों के अनुसार दैनिक संक्रमण दर एक दशमलव नौ चार प्रतिशत है, जबकि साप्ताहिक संक्रमण का दो दशमलव पाँच एक प्रतिशत है।
देश में अभी तक कुल चार करोड़ अड़तीस लाख पचपन हजार तीन सौ पैंसठ लोग संक्रमण से रिकवर हो चुके हैं। पिछले पाँच वर्षों में रसोई गैस सिलेंडर की कीमतों में 45 प्रतिशत की वृद्धि। देश की आम जनता पर महंगाई की मार जारी है। पिछले कुछ वर्षों के दौरान घरेलू एलपीजी की कीमतों में वृद्धि ने आम आदमी की जेब पर बोझ डाला है। पिछले पाँच वर्षों में रसोई गैस की दरों में अंठावन बार आश्चर्यजनक संशोधन किया गया है। पेट्रोलियम मंत्रालय के आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार 1 अप्रैल 2017 से 6 जुलाई 2022 के बीच एलपीजी की कीमतों में अंठावन संशोधन के बाद 45 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। अप्रैल 2017 में एलपीजी सिलेंडर की कीमत सात सौ तेईस रुपये थी और जुलाई 2022 तक 45 प्रतिशत बढ़कर एक हज़ार तिरपन रुपये हो गई हैं। वहीं रसोई गैस सिलेंडर की कीमत में यह बढ़ोतरी 1 जुलाई 2021 से 6 जुलाई 2022 के बीच 12 महीने की अवधि में 26 फीसदी की भारी वृद्धि हुई थी। जुलाई 2021 में इसी एलपीजी सिलेंडर की कीमत आठ सौ चौंतीस, जी हाँ, आठ सौ चौंतीस रुपये थी। जुलाई 2022 तक इसकी कीमत 26 प्रतिशत बढ़कर एक हज़ार तिरपन हो गई है। भारत में जल्द आएगा कोरोना की नेक्स्ट जनरेशन वैक्सीन। दुनिया में कोविड 19 महामारी कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। भारत में भी इससे संक्रमित मरीज लगातार मिल रहे हैं। इसे देखते हुए वैज्ञानिक कोरोना वायरस से बचाव के लिए नेक्स्ट जनरेशन की वैक्सीन पर लगातार काम कर रहे हैं। इसे लेकर रिसर्च जारी है। शीर्ष स्वास्थ्य विशेषज्ञ ने कहा है कि कोरोना से बचाव का टीका बनाने के लिए देश में बहुत सारे प्रयास चल रहे हैं। Covid 19 working group N T A G I के चेयरपर्सन डॉक्टर एन के अरोड़ा के अनुसार अगली पीढ़ी के टीके की पूरी अवधारणा यह है कि हमें बार बार वैक्सीन की खुराक नहीं लेनी होगी। दूसरा यह है कि अगर हम नेक्स्ट जनरेशन की वैक्सीन लेते हैं तो यह फिलहाल के वायरस स्ट्रेन से तो बचाएगा ही, साथ ही भविष्य में वायरस के नए स्ट्रेन से बचाव में भी बेहतर होगा और वैक्सीन से सुरक्षा लंबे समय तक बनी रहेगी।